हेलो दोस्तों, क्या हाल है? दोस्तों ssc gd exam का फॉर्म अप्लाई कैसे करते हैं पूरी जानकारी आज हम बताने वाले हैं। उनचालीस हजार चार सौ इक्यासी टोटल पदों के लिए ये वैकेंसी अप्लाई की जा रही है। तो फॉर्म पूरा फिल करके दिखाऊंगा, लाइव फोटो, सिग्नेचर वगैरह वगैरह सब कुछ। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपके पास ओटीआर होना चाहिए। ओटीआर आईडी पासवर्ड डालेंगे, लॉगिन कर लेंगे। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तब आप क्या करेंगे, उस कंडीशन में आपको यहाँ पर देखेंगे नीचे लॉगिन के नीचे देखेंगे रजिस्टर्ड नाउ, इस वाले ऑप्शन के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं ना तो आपके सामने कुछ इस प्रकार की जानकारी आ जाएगी, राइट। तो यहाँ पर देखेंगे कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो एक इस प्रकार की जानकारी आएगी। यहाँ पर आपका आधार कार्ड, क्या आपके पास आधार कार्ड है? यस करेंगे, दोनों जगह आपका आधार कार्ड नंबर आपको फिल कर देना है। यहाँ पर आपकी मार्कशीट के अनुसार दोनों जगह आपको नाम इंटर कर देना है। इसके बाद में नीचे आएंगे, मेल फीमेल जो भी है जेंडर आते हैं, आप वहां पर पूरी जानकारी आपको फिल कर लेना है। यहाँ पर दोनों जगह आपकी डेट ऑफ बर्थ टेंथ की मार्कशीट के अनुसार फिल करेंगे, फादर का नाम दोनों जगह लिखेंगे, है ना। इसके बाद में आपकी जो मदर का नाम है वो लिख देंगे। अब यहाँ पर देखना है कि आप कौन से बोर्ड से हो, जैसे अगर एमपी बोर्ड से है तो MP board of secondary education, ऐसा आपको दोनों जगह सेलेक्ट कर लेना है, राइट। अब यहाँ पर देखेंगे ये सब कंप्लीट होने के बाद जो रोल नंबर है उसे दोनों बार आपको टाइप कर देना है। कौन से ईयर में आपने पास आउट किया वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हाईएस्ट एजुकेशन क्या है, आपके ग्रेजुएशन है या फिर सिर्फ ट्वेल्थ है। ये जो फॉर्म है वो सिर्फ ट्वेल्थ से है तो आप ट्वेल्थ भी लेकर के आगे बढ़ सकते हैं। चलिए यहाँ पर जैसे हमने ये सिलेक्ट कर लिया, अब यहाँ पर दोनों जगह आपको जैसे मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी दोनों इंटर करना है। एक एक ओटीपी दोनों के ऊपर आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर सबमिट कर देना है। एंड then यहाँ पर देखेंगे वेरिफिकेशन आपका कंप्लीट हो जाएगा। कंप्लीट होने के बाद सेव एंड कंटिन्यू करके यहाँ से आगे बढ़ जाना है, राइट। यहाँ पर देखेंगे आपका जो ओटीआर नंबर है वो आपके सामने आ जाएगा। अब इसके बाद में आपको टेम्परेरी पासवर्ड आपके मोबाइल पर आएगा। यहाँ पर पहले जो नंबर आया है उसे आपको डालेंगे, जो टेम्परेरी पासवर्ड आया उसको डालेंगे और यहाँ पर आपको कैप्चा कोड डालने के बाद इसे साइन इन करेंगे। ओल्ड पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद में, और आपको एक पासवर्ड बनाना होगा, जैसे आपका नाम एट द रेट लगा के वन टू थ्री, इस प्रकार से आप अपना पासवर्ड क्रिएट करेंगे। उसी पासवर्ड को आपको याद रखना है, उस पासवर्ड का हर जगह यूज होगा, राइट। चलिए यहाँ पर देखेंगे जो सिक्योरिटी क्वेश्चन मांगा जाता है, इनमें से कुछ आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन देना होगा, जैसे फेवरेट मूवी आपकी क्या है, तो यहाँ पर कुछ भी जो भी आपको मूवी पसंद है वो मूवी का नाम आपको लिख देना है। इनकेस अगर आपका पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको ये सिक्योरिटी क्वेश्चन काम आएगा, राइट। तो यहाँ पर देखेंगे बोर्न सिटी कौन सी है, तो आप कहाँ पर आपका जन्म हुआ वो सिटी का नाम भी डाल सकते हैं। सक्सेस होने के बाद यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे, यहाँ से ओके करके इसे आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पर एडिशनल जानकारी में आपका कौन सा वर्ग में आप आते हैं, S T S C O B C general जो भी कुछ है वो आपको सेलेक्ट कर लेना। दोनों बार आपको आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको सिटीजन ऑफ इंडिया आपको सेलेक्ट कर लेना है। चलिए इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे विजिबल मार्क। विजिबल मार्क क्या होता है दोस्तों, कट मार्क ऑन हेड या फिर मोल ऑन फेस, इस प्रकार से होता है। पर्सनल डिसेबिलिटी यहाँ पर देखना अगर हो तो डाल सकते हैं। आपका एड्रेस आपको फिल करना रहेगा, जैसे आपका स्टेट कौन सा है, कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद पिन कोड वगैरह सब आपको यहाँ पर फिल कर देना है। अगर आपका एड्रेस परमानेंट और टेम्परेरी दोनों एक है तो आपको इस वाले ऑप्शन के ऊपर यस करेंगे तो यहाँ पर पूरा एड्रेस आपको फिल करके मिल जाएगा, राइट। यहाँ पर देखेंगे सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके यहाँ से आगे बढ़ जाना है। अब डिक्लेरेशन करेंगे, डिक्लेरेशन करने के बाद में यहाँ पर एग्री कर देंगे। एग्री करने के बाद यहाँ पर पहले एक बार चेक कर लीजिएगा, प्रीव्यू कर लीजिएगा ओटीआर को, किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। एक बार भरने के बाद में वो एडिट करने में बहुत दिक्कत आती है है ना। कंप्लीट होने के बाद यहाँ से ये सेव करके आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर आपका जो कांस्टेबल का फॉर्म भरना है तो या ये वाला जो है पूरी प्रोसेस आपके सामने देखने को मिल जाएगा, कब लास्ट डेट वगैरह सब कुछ है। अब यहाँ पर अप्लाई वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने पूरे इंस्ट्रक्शन आपके सामने आ जाएगा। इन सबको अच्छे से पढ़ लेना है। इसके बाद में यहाँ से फिल फॉर्म इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। जो बेसिक डिटेल आपने ओटीआर में दिया था वही सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये सारी जानकारी फिल होने के बाद में यहाँ पर देखेंगे एजुकेशन में जो आपकी एजुकेशन है वो सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में पूरी जानकारी कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे, राइट। तो ये कंप्लीट जानकारी होने के बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, सक्सेस हो जाएगा। चलिए यहाँ से ओके किया हमने। ओके करने के बाद देखेंगे एडिशनल वन। अब यहाँ पर दो जानकारी रहती है, एडिशनल वन टू। आपने कहीं पर भी काम किया है, गवर्नमेंट सर्विस में कुछ काम किया हो तो यस करेंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। ये वाले जो तीसरे नंबर का कॉलम रहता है, क्या आप गवर्नमेंट के साथ अपनी जानकारी को साझा करना चाहते हैं, यस करेंगे। इसे यस कर दे तो अच्छा रहेगा। यस करने के बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके यहाँ से आगे बढ़ जाना है। चलिए ये जानकारी सेव हो जाएगी, इसको ओके करेंगे। यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। एडिशनल टू, एडिशनल टू जानकारी में यहाँ पर देखेंगे जो भी आपका सेंटर है, एग्जामिनेशन सेंटर जो आप लेना चाहते हैं उसे आपको यहाँ पर दो तीन बार आपको लेना है। कौन कौन से सेंटर आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी लेना है उसके अनुसार आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखेंगे कि आप एग्जामिनेशन देना चाहते हो वो कौन सी लैंग्वेज में देना चाहते हो, जैसे हिंदी या फिर इंग्लिश, दोनों जगह आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अगर हिंदी है तो हिंदी है ना। यहाँ पर देखेंगे आप क्या एनसीसी वगैरह आपके पास सी कैटेगरी में हो, सी सर्टिफिकेट हो तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। नेशनलाइज ये वाले जो सर्टिफिकेट के लिए पूछा जाता है इसे नो कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पर देखेंगे आपका जो स्टेट है उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। दोनों बार आपको स्टेट सेलेक्ट करना होगा। वापस से आपको यहाँ पर भी आपका स्टेट सेलेक्ट करना होगा। चलिए इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे दोनों जगह आपका जो मूल डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों देखें कुछ जानकारियां इसमें दी गई है। क्या आप यहाँ पर किसी दूसरे राज्य से माइग्रेट होना चाहते हैं, नहीं करेंगे, इसे नो कर दीजिएगा। यहाँ पर देखेंगे जो डिस्ट्रिक्ट के लिए इसमें पूछा गया है इसे भी आप नो, ये वैसे नो ही है। अब यहाँ पर पोस्ट आपको यहाँ पर रेफरेंस किस प्रकार से देना है वो समझ लीजिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट ये रहता है, है ना। तो यहाँ पर देखेंगे जो आपके सामने सारी पोस्ट दी गई A B C D E F G H, right. तो यहाँ पर देखेंगे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ए पे है, है ना, यहाँ पर C I S F B पे है। तो इस प्रकार से आपको एक कागज के ऊपर लिख लेना है या फिर एक पहले लिस्ट बना लेना है, उसके अनुसार आपको यहाँ पर फिल करना है। चलिए हमने यहाँ पर बना लिया है, जैसे हमने जिस प्रकार से हमने इस सिलेक्शन को हमने लिया है उसके अनुसार वापस से यहाँ पर टाइप करना होगा। जो भी आपने जो लिस्ट बनाई है उसके अनुसार यहाँ पर टाइप कर देंगे। टाइप करने के बाद में जैसे हमने ऊपर टाइप किया है सेम टू सेम नीचे भी आपको ऐसा कैसे आपको टाइप करना होगा। तो ये आपके रेफरेंसेस रहते हैं, इसी प्रकार से आप भी अपने हिसाब से देना है।
जैसा मैंने बताया वैसा नहीं देना है, जे आपको जो लगता है जिस पोस्ट को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। देखिए कुछ गलत टाइप कर देंगे तो इस प्रकार की दिक्कत आएगी। यहाँ पर आपने पूरी जानकारी सेलेक्ट करने के बाद में सेव एंड नेक्स्ट करके यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे। ये आपकी प्रो पोस्ट जो है वो रेफरेंसेस हमने दे चुके हैं। ओके करेंगे। ओके करने के बाद अब बात आती है फोटोग्राफ की। फोटोग्राफ में देखेंगे यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है। फर्स्ट इंस्ट्रक्शन जैसे मान लो आपका फोटोग्राफ जो है बैकग्राउंड सही होना चाहिए। दूसरा इसमें दिया कैप्चरिंग के समय पर आप फ्रंट फोटो होना चाहिए, इसमें यहाँ पर कहीं इधर उधर आप नहीं देख सकते। इसके बाद में कोई केप वगैरह लगा करके आप यहाँ पर फोटो नहीं खिंचवा सकते। ऐसे सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए इसमें, इन इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना होगा। इसके बाद में इसको लाइव फोटो आपका खींचा जाएगा। लाइव फोटो कैसे खींचेंगे वो भी मैं दिखाऊंगा। कंप्लीटली आपको पूरी जानकारी मैं बताने वाला हूँ। अब बात आती है सिग्नेचर की। सिग्नेचर 10 से लेकर 20 केबी तक होना चाहिए और सेंटीमीटर में देना होगा दोस्तों। तो यहाँ पर सेंटीमीटर में छः बाई दो का आपको यहाँ पर सेंटीमीटर लेना है। 300 का डीपीआई सेलेक्ट करना होगा ताकि ब्लर वगैरह ना हो फोटो, है ना। बिना ब्लर किए आपको फ्लो फोटो अपलोड करना है। किस प्रकार से करें पिक्सल भी मैं दिखाऊंगा। चलिए सबसे पहले फोटोग्राफ कर लेते हैं। तो फोटोग्राफ आपको यहाँ पर जो है एसएससी की ये ऐप होती है, आप वहाँ पर इसको इंस्टॉल करेंगे। इसके बाद आईडी पासवर्ड डालेंगे, लॉगिन करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद में आपके सामने जो कैमरा है वो आपके सामने यहाँ पर शो होने लग जाएगा। जैसे आप यहाँ पर एक्सेप्ट करके चलिए मैं दिखा देता हूँ इस प्रकार से, है ना। तो आपके सामने जिसका भी फोटो आपको खींचना है, खुद का करना है तो खुद के अनुसार आपको जो है लाइट आपके चेहरे पर प्रॉपर होनी चाहिए, बैकग्राउंड एक जैसा होना चाहिए, पीछे ऐसा ना हो कि दो तीन बैकग्राउंड एक जैसे हो, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद में यहाँ पर देखिए सक्सेसफुली का मैसेज आपके पास आ गया है। अब यहाँ से इसे अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे। ये कंप्लीट जानकारी होने के बाद यहाँ से अपलोड कर लेंगे। अपलोड करने के बाद बाहर आ जाएंगे, राइट। आपका फोटोग्राफ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सिग्नेचर यहाँ पर करेंगे। देखिए मैं सिग्नेचर दिखा देता हूँ क्रॉप करके। ये आपका जो है सिग्नेचर है, राइट। तो यहाँ पर इसको किस प्रकार से हम साइज देंगे वो देख लीजिएगा। सबसे ज्यादा सिग्नेचर में परेशानी आती है। यहाँ पर देखेंगे 300 के डीपीआई आपको रखना है, 300 आपने यहाँ पर रख लिया। यहाँ पर आपको सेंटीमीटर करना, ऊपर आपको 6 करना है ना, विड्थ में 6 और जो हाइट है उसमें आपको 2 कर देना है। छह बाई दो का आपको यहाँ पर करके इसे सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद इस प्रकार से आपके साथ जानकारी आ जाएगी। अब इसे सेव कर लेना, सेव करने के बाद अपलोड कर देंगे। सिंपल सी प्रोसेस है, ये अपलोड हो गया। इसके बाद में यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करेंगे तो आपका जो पीडीएफ है फॉर्म का वो कंप्लीट होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ये कंप्लीट हो गया, प्रीव्यू कर दिया, इसके बाद डिक्लेरेशन हो गया। यहाँ पर आपके सामने एग्री करेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे और इसे फाइनल सबमिट देंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद में वेरिफिकेशन पेंडिंग रहता है तो एक या दो दिन बाद हो जाता है, राइट। तो यहाँ पर आपकी स्लिप आपके सामने आ जाएगी। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब।